देखेंगे Lesson 15, Measuring Things, जिसमें हम देख रहा थे, लेंड के बारे में, लेंड क्या होता है, हम जान लिये थे, और लेंड को हम किन किन चीज़ों से मेजर करते हैं, यह हम जान लिये थे, अब हम देखेंगे, मेजरिंग लेंड यूजिंगे Ruler, Ruler मतलब होता है Scale, जुरू करते हैं आज हम निसक में देखेंगे मेजररिंग तिंगे जूजिGG आइन हिंगे एक हम देखे सक्टेशे हैं झेले कहा पास है चलिए करते हो जें तो उसमें मार्किं घए रहती है, ची रहती है, डोनों में उसमें मार्किंग की रहती है, उसमें आप के देखेंगे , तो लिखारैता है, चींचि यह की लिए इचोहर факह लिए फ동ुछ उप्यम्स पर लूंच reasonably लोंग दॉप है, क εδώ इधर बात, लूमार्किंद उ पर ग्या है क कि दिए से किस तरीके से नापेंगे इसको किस तरीके से साही तरीके से पॉइंट वाइगे कि सीधह रखना है place the ruler in such a way that the first marking of a ruler touches the starting point of a line यदि इस तरीके से आपको एक line कीच के दे दी गई है तो यह इसका क्या starting point है तो हमें इस तरीके से ruler रखना है कि जो उसका first marking है यानि जो सबसे पहला mark है वह इस पर आए ठीक है इस पहले वाले point पर आए जहां से line सुरू हो रही है sit state and focus from the top and not from the side हमें सीधा बैट जाना है और हमें उपर से देखना है साइट से नहीं देखना है हमें हमें उपर से देखना है मतलब हमें यहां से उपर से इसकेल रखके उपर से देखना हमें इधर तीरचा से नहीं देखना है ठीक है अगला point देखिए avoid using a ruler with broken aids यदी रूलर तूटी हो ऑर रूलर के किनारा टूटा हुआ हो तो उस तरह के रूलर के इस्तेमाल करने को avoid करना चाहिए नहीं करना चाहिए उस तरीके के रूलर का इस तरीके से हमें क्या पता चल गया इस लाइन की लेंट कितनी है 10 cm है तो इस तरीके से scale से किसी भी line को measure करने का सही तरीका यही होता है कि हम उसकी starting point पर जो scale का पहला point है उसको हम line की starting point पर रखेंगे और end point जहां तक जाके खतम होगा वही उसका चैनी बीच की दूरी क्या होगी उस line की measurement होगी मतलब उसकी length होगी ठीक है आगे दिया है capacity ठीक है तो capacity को हम अगली वीडियो में cover करेंगे तो आज के लिए बस इतना ही thank you